नमस्कार, स्वागे थे आप सभी के एक नए वीडियो में तो आज की इस वीडियो में हम आपको SBA credit card का बिल एक मिनिट के अंदर भर के दिखाने वाले हैं तो आप लोगो को इस वीडियो को ध्यान से देखना है कहीं पर भी इसकी बिल्कुल भी नहीं करना है और हाँ अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बिल आइकन जरू से जरू प्रेस कर लीजिएगा तो हम आपको ज़्यादा टाइम बेस्ट नहीं करेंगे हम आपको लेकर चलेंगे वीडियो भी तरब आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल कर आएगा सबसे उपर आपको दिख जाएगा लास्ट बिल समरी आज आन ट्वन्टी जन्वरी दोहजार टेज तो आपको क्या करना है यहाँ नीचे आपको दिख जाएगा एक पेन आउट बटन सिंपली आपको क्लिक कर देना है पेना उपर और पेना उपर क्लिक कर देने के बाद यहाँ आपको दिख जाएगा प्रोसेस सिंपली आ जाना है प्रोसेस पर प्रोसेस पर आ जाने के बाद यहाँ पर आपके क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स दिखाई देगी और यहांपर आपको फिर से confirmation किया जाएगा टोटल एमाउंट और मीनिममम इमाउंट तो आपको हमेशा टोटल एमाउंट पे करना है आप लोग यहांज से मीनिममम इमाउंट भी पे कर सकते हैं फिर कोई अगर आप other amount पे करना चाहे तो हम यहाँ से चूज कर लेंगे UPI बाला absence और यहाँ पेना उपर कर देंगे click पेना उपर click कर देने के बाद आपके सांदे कुछ इस प्रकार का interface खुल कर आएगा और यहाँ पर अब आपको अपनी जो भी UPI ID है जिससे भी आप payment करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको UPI ID डाल देनी है तो हम यहाँ पर डाल लेते हैं अपनी UPI ID और यहाँ make payment पर हम click कर देंगे अब इसके बाद यहाँ से आपको क्या करना है home button से इस चीज को कर देना है cut आपको bike नहीं जाना है home button यानि कि जो भी mobile की home button होती है उससे कर देना है cut तो हम यहाँ से home button पर click करके इसको कर देंगे cut तो यहाँ पर हमने अपने phone pay का UPI ID यूज किया था और यहाँ पर ऊपर खुल के आ रहा है pay now करके तो हम simply यहाँ पर pay कर देंगे और यहाँ पर जो भी हमारा pin है उसको हम डाल के यहाँ OK कर देंगे तो यहाँ पर आप लोग देख पर हमें जो हमारा payment है वह successful हो चुका है अब फिर से हम आ जाएंगे जो three dot वाला options होता है उससे और हम फिर से चलेंगे अपने SBI card applications पर तो यहाँ पर आप लोग देख पर हमें थांकी your payment has been successfully received तो आपके credit card का bill payment हो चुका है यहाँ से आपको एक screenshot ले लेना है और यहाँ से exit हो जाना है